नमस्कार, आप देख रहे हैं News4nation और मैं हूं आपके साथ शिप्रा झा। बिहार के कई जिलों में आज सुबह से ही तेज हवा के साथ भारी बारिश हो रही है। अब मौसम विभाग ने मौसम के मिजाज को देखते हुए अलर्ट जारी कर दिया है, जिसमें बताया गया है कि नेपाल के तराई वाले इलाके में बारिश हो सकती है और ये आगे कई दिनों तक जारी भी रह सकता है। बारिश को लेकर मौसम विभाग ने भी एक साथ तेज हवा वज्रपात के साथ बारिश को लेकर चेतावनी जारी की। मौसम विभाग ने बिहार के मुजफ्फरपुर, नवादा, नालंदा, शिवहर, पूर्वी चंपारण, भोजपुर, गोपालगंज और पश्चिमी चंपारण के लिए जहां अलर्ट जारी किया, वहीं सारण और पटना के लिए भी सुबह में ही अलर्ट जारी कर दिया गया था। अलर्ट के बाद राजधानी समेत उत्तर और पूर्वी बिहार में मध्यम बारिश जारी है, जिसमें लोगों को उमस भरी गर्मी से राहत तो जरूर मिली, लेकिन बाढ़ प्रभावित जिलों के लिए एक बार फिर से मुश्किलें बढ़ गई। बारिश कमने के कारण जहां नदी के तेवर कम होने लगे थे, लेकिन फिर से बारिश से जलस्तर बढ़ने के साथ जलजमाव का खतरा बढ़ गया है। मौसम विभाग की माने तो मानसून की अक्षीय रेखा बिहार के बक्सर और झारखंड के बोकारो होते हुए उत्तर पूर्वी बंगाल की खाड़ी की ओर जा रही है, जिससे बंगाल के तट पर चक्रवातीय हालात बने हुए हैं। इसकी वजह से बिहार के कई जिलों में 24 घंटे के भीतर हल्की से मध्यम बारिश की संभावना जताई गई। बता दें कि राज्य में अभी तक सामान्य से 38 प्रतिशत ज्यादा बारिश दर्ज की जा चुकी है। बिहार में अब तक सामान्य से सबसे ज्यादा बारिश बक्सर में हुई, जहां 9.5 मिलीमीटर की जगह 27.2 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई, जबकि शेखपुरा में 7.1 की जगह 17.7 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। वहीं सामान्य से सबसे कम बारिश लखीसराय, मधेपुरा और मधुबनी में हुई, जहां सामान्य 6 मिलीमीटर की जगह शून्य दशमलव सात और शून्य दशमलव आठ मिलीमीटर महज बारिश दर्ज की गई है। मालूम हो कि बिहार के 14 जिले बाढ़ की चपेट में हैं और पहले से ही वहां पर पानी बहुत ही ज्यादा भरा हुआ है। अभी तक वो पानी निकला भी नहीं था कि एक बार फिर से नदियां उफान पर होंगी। वो इसलिए क्योंकि मौसम विभाग ने बारिश को लेकर अलर्ट जारी कर दिया है। खासकर बाढ़ वाले इलाके में सबसे ज्यादा मुश्किलें बढ़ सकती हैं, क्योंकि बीते कुछ दिनों में जब बारिश रुकी थी तो उससे नदियों के जलस्तर में कमी आई थी, लेकिन अचानक से फिर से इस अलर्ट ने सबकी मुश्किलें बढ़ा दी हैं। ज्यादा अपडेट के लिए आप जुड़े रहिए News4nation के साथ। नमस्कार।